Hello dear students, as you know very well, on 4th March 2024 आपका पेपर है english compulsory का। पूरे जोश के साथ आप लोग लगे हुए हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोग। I know very well about you that you are just going to do hard work for getting 100 out of 100 marks. Okay, इसी क्रम में मैं आगे चलूंगा। बच्चों, 80 मार्क्स का ये पेपर होगा जिसमें आपको अच्छा समय मिलेगा, लेकिन चूंकि याद रखिएगा टाइम मैनेजमेंट बहुत कंपलसरी है जानना। टाइम मैनेजमेंट के साथ पेपर को करना है, जो कि चार भागों में डिवाइड होगा। ए सेक्शन जो रीडिंग सेक्शन है, बी सेक्शन जो है वो राइटिंग सेक्शन है, सी में ग्रामर आएगा 8 नंबर का, और डी सेक्शन आपका लिटरेचर पार्ट होता है जिसमें 28 और 14 अलग-अलग डिवाइडेशन है। 28 मार्क्स फ्लेमिंगो के हैं और 14 विस्टास के हैं। विस्टास एक सप्लीमेंट्री बुक है और फ्लेमिंगो एक टेक्स्ट बुक है। तो फर्स्ट क्रम में हम चलते हैं रीडिंग सेक्शन। रीडिंग सेक्शन में मेरे प्यारे बच्चों पहला पैसेज 9 नंबर का होगा जिसमें टोटल 7 क्वेश्चंस होंगे। पहले 6 क्वेश्चंस एक एक नंबर के होंगे, सातवें क्वेश्चन में 3 सिनोनिम्स होंगे। बच्चों सिनोनिम्स क्या-क्या हो सकते हैं? सिनोनिम्स को हिंदी में पर्यायवाची कहते हैं और इसका सिमिलर वर्ड जो हम कहते हैं एक तरीके सिनोनिम, वो सिमिलर वर्ड कहलाता है। जो नाउन भी हो सकता है, वर्ब भी हो सकता है, वर्ब की फर्स्ट या सेकंड फॉर्म हो सकती है, एडवर्ब भी हो सकता है। एडवर्ब मोस्टली वो शब्द होते हैं जिनके पीछे एल वाई हो, ऐसा जरूरी तो नहीं पर मोस्टली वही शब्द होते हैं जिनके पीछे एल वाई होता है। लेकिन फास्ट एक ऐसा शब्द है जिसके पीछे कभी एल वाई नहीं होता, और फास्ट नाउन भी है, फास्ट एडवर्ब भी है, आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का। और फास्ट एक एडजेक्टिव भी है, ठीक। तो ये सिनोनिम्स आएंगे, तो इन 9 नंबर का पैसेज होगा। इसके बाद सेकंड पैसेज 6 मार्क्स का होगा जिसमें 6 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन एक एक नंबर का होगा। बहुत ध्यान से सुनना आप, क्यों? क्योंकि बिल्कुल कुछ ही दिनों बाद आपका पेपर है और बहुत अच्छे से आपको समझना है। B section writing section, it is also a very scoring section. पहला क्वेश्चन या तो नोटिस, रिप्लाई, और रिप्लाई में भी डिक्लाइनिंग और एक्सेप्टिंग, और तीसरा ऑप्शन आपको मिलेगा इसमें एडवर्टाइजमेंट। इन तीनों में से कोई दो चीजें होंगी और प्रत्येक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होगा। ध्यान रखिएगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये तीनों के तीनों टॉपिक क्लोज होते हैं बॉक्स में, बॉक्स के थ्रू क्लोज किए जाते हैं। याद रखिएगा, इनको बॉक्स बनाना जरूरी है इनके लिए। इसके बाद सेकंड पार्ट आता है report writing, which is always written in past and past tense, only and only past tense. कोई भी घटना, कोई भी दुर्घटना, कोई भी ऐसी बात जो हो चुकी है वो रिपोर्ट कहलाती है मेरे बच्चों। सेकंड फॉर्म का प्रयोग मोस्टली होगा।
Is am are की जगह वॉज वर का प्रयोग होगा, हैज़ की जगह हेड का यूज होगा। ध्यान रखना इस चीज का। वो कोई भी दुर्घटना आ सकती है, an accident, a road accident, a train accident, कोई भी चीज़ आ सकती है, आपको बहुत अच्छे से याद करना। एनुअल फंक्शन पे आ सकता है, जो अभी जस्ट कुछ महीने पहले संपन्न हुआ है बच्चों के एनुअल फंक्शन, वार्षिकोत्सव हुआ, या कोई भी, कोई भी चीज़, कोई भी कैंप आपके मोहल्ले में लगा, उसके बारे में पूछा जा सकता है। बहुत अच्छे से आपको याद करना है, याद रखना है। पैराग्राफ आ सकता है, माय फेवरेट बुक पे आ सकता है, माय फेवरेट टीचर पे आ सकता है, हाउस ऑन फायर पे आ सकता है, किसी पर भी, जो कि इसके साथ ऑप्शन में मिलेगा पाँच नंबर में। अब हम आगे आते हैं छः नंबर के लिए लेटर राइटिंग, जिसमें कंप्लेनिंग लेटर भी है, बिजनेस लेटर भी है और जॉब वैकेंसी लेटर भी है। ध्यान से सुनिएगा, आपको कंप्लेनिंग लेटर अच्छे से लर्न करना है, ऊपर की लाइनें अच्छे से याद होनी चाहिए आपको, ऊपर की लाइनें फिक्स रखो। फॉर्मेट मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, राइटिंग सेक्शन की format must be known by everyone, सभी को अच्छे से फॉर्मेट पता होना चाहिए। फॉर्मेट क्लियर है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा बच्चों। इवन अगर आपका हैंड राइटिंग बहुत अच्छा नहीं भी है ना, डोंट वरी, मार्क्स नहीं कटेंगे। लेकिन अगर आपने लिखने के दौरान कटिंग ज़्यादा कर दी, कटिंग भी कई प्रकार की होती है, एक शब्द गलत हो गया तो आप उसको पूरा नहीं काटते, बल्कि वहीं थोड़ा सा काट के ऊपर अलग से लिख देते हैं, ऐसे वो नहीं लिखना है, काटना है, एक लाइन खींचना है, फिर उसको वापस से मेंशन कर देना है। और दूसरी बात, कई बार ऐसा भी होता है, रिपोर्ट लिख रहे हैं, एनुअल फंक्शन की रिपोर्ट है, और तभी अचानक पता चलता है कि सरस्वती वंदना जो कि पहले होती है और आपने गलती से उसे बाद में लिख दिया, तो आप उस समय कंफ्यूज हो जाते हैं, आप उसको काट देते नहीं, ऐसी गलती नहीं करना है। लिखने के दौरान आपको पूरी तीक्ष्णता के साथ, शार्पनेस रखनी है माइंड में, पूरे एंथुजियाज्म के साथ लिखना है, गलती नहीं होनी चाहिए। मैं कह रहा हूं, अगर राइटिंग बहुत अच्छा नहीं भी है तो भी आप 98 तक आउट ऑफ 100 ला सकते हैं, 78 आउट ऑफ 80 आप ला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी 80 नंबर के मार्क्स पेपर में। क्यों? क्योंकि बात बहुत अच्छे राइटिंग की नहीं, फर्क पड़ता है राइटिंग का, I know very well, you also know, but अगर आपने कहीं कटिंग नहीं की है, आपकी स्पेलिंग्स में कहीं एरर नहीं है, मिस्टेक नहीं है, तो आपको नंबर गेन होंगे, आप नंबर ऑब्टेन करेंगे, ध्यान रखें आप। इसके बाद हम आते हैं क्लॉजेस पे। क्लॉज ग्रामर, ग्रामर चार पार्टों में बटा हुआ, चार चीजें हैं, चार टॉपिक्स थे, क्लॉजेस, सिंथेसिस, प्रेपोजिशन और फ्रेजल वर्ब, दो दो नंबर के आपको बहुत अच्छे से उनकी तैयारी करनी है। फ्रेजल वर्ब बहुत ईजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको ध्यान रखना है। Break, bring, come, carry, get, put, ये सब आपके कोर्स में है। इनकी सेकंड थर्ड फॉर्म का ध्यान रखिएगा। कभी-कभी एडवर्ब नहीं देता, फिर भी आपको याद रखना है। जैसे सपोज कीजिए किसी कार को मेंशन किया गया है, मोटरसाइकिल को मेंशन किया गया है, या किसी व्हीकल को मेंशन किया गया है और ऑन द रोड आया है या in the middle of the road आया है और फ्रेजल वर्ब ब्रेक है, तो डेफिनेटली ऑप्शन में ब्रोक डाउन आंसर होगा, डाउन प्रीपोजिशन ऐड हो जाएगा उसमें। यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा, बहुत अच्छे से समझना होगा इस चीज को। आप थीव्स आ जाता है, लूटर्स आ जाता है, ध्यान से सुनिएगा, थीव्स बहुत सारे चोर, या थीप आ जाता है और लूटर्स आ जाता है, रोबर्ट्स आ जाता है, और ब्रेक शब्द है तो आंसर ब्रॉक इन और ब्रॉक इन टू या इन टू या इन एड होगा, आपको ध्यान रखना है। ब्रिंग डाउन, कीमत कम होना, यह आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। अब कम अक्रॉस, बिल्कुल इन चीज़ों का ध्यान रखना है। अचानक मिलना, संयोग से मिलना, एक एक शब्द पे नज़र होनी चाहिए। पुट डाउन, लिखना या कुचलना, पुट ऑन पहनना, या आपको पुट आउट बुझाना, या आपको ध्यान रखना होगा। गेट ऑन गाड़ी पर चढ़ना, गेट डाउन गाड़ी से उतरना, गेट ऑन का मतलब टू प्रोग्रेस भी होता है बच्चों। फ्रेजल वर्ब में आपको हिंदी पता होनी चाहिए। आप बस इतना याद रखना, बहुत इजी तरीका बताता हूँ फ्रेजल वर्ब का कि अगर उसमें येस्टरडे आ जाए, लास्ट आ जाए, तो सेकंड फॉर्म बना दो, सेकंड फॉर्म कर दीजिए उसको। लेकिन उसमें अगर प्रेजेंट सिंपल का कोई एडवर्ब आ जाए, जनरली आ जाए, usually, daily, every plus time आ जाए, तो आप प्रेजेंट सिंपल का यूज कीजिए, वर्ब में एस या एस लगा दीजिए if the subject is third person singular number. Okay, ध्यान रखना इस चीज का। Prepositions in, into, on, upon, over, above, between, among, through, ये सब प्रीपोजिशंस है, आपको ध्यान से करने होंगे। और फोर्थ क्रम पे हम आते हैं जो कि लिटरेचर का पोर्शन है, उसमें फ्लेमिंगो 28 मार्क्स की है। इसमें भी हम दो डिवाइडेशन करते हैं, प्रोज और पोइट्री। प्रोज 14 नंबर, इसमें 14 का देखिए, इसमें एक पैसेज आएगा जो ध्यान रखना है बिल्कुल आपको। पैसेज आएगा इसमें बाकायदा प्रोज में एक सीन पैसेज होगा जिसे आपको करना है, और दो दो नंबर के दो शॉर्ट क्वेश्चन होंगे और एक मेजर क्वेश्चन होगा 4 नंबर का। आप देखिए 6 नंबर का पैसेज हो गया, 4 नंबर के दो दो नंबर के दो शॉर्ट क्वेश्चन हो गए, कोई ऑप्शन नहीं है, 3 नहीं आएँगे, 2 ही आएँगे। आप ये मत सोचना कि सेंट्रल बोर्ड की तरह एक ऑप्शन ऐसा मिलेगा, नहीं, राजस्थान बोर्ड में 2 ही शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं और दोनों ही करने कंपलसरी हैं। और 4 नंबर का एक मेजर क्वेश्चन होगा जिसमें 2 ऑप्शन होंगे और करना मेरे प्यारे बच्चों एक होगा।
हम आगे आते हैं पोएट्री सेक्शन पे, जिसमें छः नंबर की Explanation आएगी। रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट लिखना है, फिर Explanation लिखना है, फिर लास्ट में या तो कमेंट लिखें, क्रिटिकल नोट लिखें या क्रिटिकल ऑब्जर्वेशन लिखें। चॉइस आपकी है। आपको बहुत ध्यान रखना है कि अगर उसमें कोई ना कोई लिटरेरी डिवाइस है उसको आपको लास्ट में कमेंट में ज़रूर लिखना है, कैसे भी ध्यान रखिए, ठीक है। छः नंबर के Explanation के बाद दो दो नंबर के दो छोटे क्वेश्चन होंगे, ये दस नंबर हो जाते हैं। दो दो नंबर के दो क्वेश्चन यानी चार और छः नंबर के Explanation दस और चार नंबर का मेजर क्वेश्चन है जो कि उस पोएम की summary हो सकती है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि आपको summary याद नहीं है तो बहुत आसान तरीका, I am going to tell you, that is कि आप उन दो तीन क्वेश्चंस के आंसर्स को मिक्स करके लिख दीजिए, that is called summary और थीम ऑफ द पोएम। क्या करें, कोई प्रॉब्लम नहीं, मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि बहुत सारी कॉपियां जाती हैं, इतना टाइम नहीं होता कि बहुत अच्छे से एक एक लाइन जैसे नॉर्मली अभी टीचर चेक करते हैं कर पाते हैं, बहुत मेहनत से वो चेक करते हैं, कॉपियां सब हैं, लेकिन उनकी आंखें गलती पर जाती हैं, तो मोटी-मोटी गलतियों से बचें, ध्यान रखें। अब स्कोरिंग की बात करते हैं कि स्कोरिंग अगर आप जानते हो कि अगर स्कोरिंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ग्रामर पार्ट, स्कोरिंग भी है और डेंजरस भी है। यदि आपसे गलती हो गई तो ये आपके मार्क्स और सेक्शंस में भी डिडक्ट करवा सकता है, तो इसलिए क्रम से ही चलें, पैसेज उसके बाद आप चलें राइटिंग सेक्शन पे, के बाद आप ग्रामर और लास्ट में लिटरेचर। लिटरेचर कभी पहले नहीं करना है, लिटरेचर, लिटरेचर का पार्ट हमेशा लास्ट में आपको करना है। बहुत ध्यान रखना इस चीज़ का, कारण है इसका क्यों, क्योंकि जितने बड़े क्वेश्चन आप पहले करेंगे बच्चों, मार्क्स पूरे आने के चांसेस कम होते हैं। या तो आप ग्रामर पार्ट पहले करें, if you are confident, if you are much determined that कि you are good at your grammar portion, then you can write down the answers of the grammar, otherwise you can't, आप नहीं कर सकते हो एंड you should not, आपको नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो प्रयास करना, अगर हो सकता है राइटिंग सेक्शन पूरा कंपलसरी आपको अच्छे से आता है तो आप राइटिंग सेक्शन से भी, पर सिस्टम कहता है कि आप ध्यान दें पैसेज पर, पैसेज के एक एक नंबर के क्वेश्चन सही होने का मतलब ये मान लीजिए कि आपके बी पार्ट अच्छा होगा, सी ऑलरेडी अच्छा हो जाएगा और डी लिटरेचर पोर्शन जो कि सबसे ज़्यादा स्कूल्स में पहले पढ़ाया जाता है, जबकि सबसे ज़्यादा अटेंशन देनी इन तीनों पार्ट पे होती है, नहीं दे पाते स्कूल्स में। तो आपको सिस्टमेटिक ही चलना है, ध्यान से लिखना है, कोई गलती नहीं करनी है। पोइट्री सेक्शन बहुत अच्छा है, बहुत इजी है, कोई भी अच्छे से आपको, अब मैंने ये पोएम्स के चैप्टर्स उसमें अच्छे पोइम्स भी बताई है, चैप्टर्स की कुछ summary भी मैंने दी है। तो मेरे वीडियोस आप अगर देखेंगे तो उसमें you will get the result of poetry sections also. और ये सारी चीज़ें आपको करनी है। और बिल्कुल मैं कुछ बात और कहना चाहूँगा एज मोटिवेशनल टीचर कि आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। जितना भी याद हो गया ठीक है, और जिस दिन आप पेपर देने जाएं उस दिन से जस्ट पहले वाली जो रात है उसको आप कंप्लीट नींद लें, कंप्लीट स्लीपनेस से आराम से आप सोएं, रिलैक्स होके सोएं, कोई नर्वसनेस नहीं, कोई बर्डन दिमाग पे नहीं होना चाहिए, बिल्कुल शांत होकर बिल्कुल रहें और अच्छे से पढ़ना है। अब सेलेक्टेड चीज़ें जितना आप पढ़ सकते हैं, जो कठिन चीज़ें उसको लिख कर देख लें, एक बार पढ़ लें। मोटी मोटी बात, किसी भी बड़े क्वेश्चन के तीन पार्ट होते हैं, ये आपको याद है, इंट्रोडक्शन, बॉडी यानी बैकग्राउंड और लास्ट में कंक्लूजन। तो आपको मान लीजिए पूरा मेजर क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो उन क्वेश्चंस को मिक्स करके आप बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। कैरेक्टर स्केच को कभी भी आप कंबाइंड करके नहीं लिखेंगे with the help of points. जैसे पहला point as a protagonist, protagonist means chief character, chief मुख्य कलाकार। दूसरा पॉइंट एज ए, जो भी आप जानते हैं, तो पॉइंट्स बनाकर अगर आप लिखेंगे तो आपके मार्क्स दूसरे लड़कों की और लड़कियों की अपेक्षा, दूसरे स्टूडेंट्स की अपेक्षा बेस्ट होंगे। जो बच्चे मिक्स करके लिखेंगे उनको कैरेक्टर स्केचेस में बहुत इतने पूरे मार्क्स नहीं मिलते, तो पॉइंट्स आप बनाकर लिखें, ठीक है। इन बातों का आपको ध्यान रखना है ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। इन्हीं बातों के साथ मैं विराम दूंगा। All the best to all of my dear Rajasthan Board 12th students. All the best.